नमस्कार, vision आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। शंघाई सहयोग संगठन के शासनाध्यक्षों की परिषद की 21वीं बैठक वर्चुअल रूप से चीन में आयोजित हुई। केंद्र सरकार ने अनिवासी भारतीयों को रिमोट वोटिंग सुविधा देने के विचार के बारे में उच्चतम न्यायालय को सूचित किया। नासा ने कोरोनल होल्स परिघटना के दौरान मुस्कुराते हुए सूर्य की तस्वीर खींची। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने सिटीज़ अलाइव डिजाइनिंग सिटीज़ दैट वर्क फॉर वीमेन रिपोर्ट जारी की। भारतीय रिज़र्व बैंक ने wholesale segment में डिजिटल रुपए की पायलट परियोजना शुरू की और उत्तर प्रदेश में देश के सबसे बड़े डेटा सेंटर का उद्घाटन किया गया। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। इस अंक की सबसे पहली खबर पेपर टू के टॉपिक महत्वपूर्ण संगठन, जिसमें कि SCO की हम बात करेंगे। SCO यानी शंघाई सहयोग संगठन, इसके शासनाध्यक्षों की परिषद की 21वीं बैठक वर्चुअल रूप से चीन में आयोजित हुई। इस बैठक में कई अहम फैसले लिए गए। भारत ने चीन की बेल्ट एंड रोड पहल का समर्थन करने वाली संयुक्त विज्ञप्ति की पुष्टि नहीं की। भारत ने ईरान के चाबहार बंदरगाह और अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारे के माध्यम से और अधिक व्यापार का समर्थन किया। आपको बता दें कि आईएनएसटीसी एक मल्टी मॉडल परिवहन गलियारा है। इसकी लंबाई बहत्तर सौ किलोमीटर है। ये गलियारा सड़क, रेल और समुद्री मार्गों के द्वारा मध्य एशिया और ईरान के माध्यम से रूस और भारत को जोड़ता है। और आइए अब आपको बताते हैं SCO समूह में व्यापार और कनेक्टिविटी के बारे में। SCO के सदस्य देशों का कुल व्यापार मूल्य वर्ष 2001 के छह सौ सड़सठ अरब डॉलर से बढ़कर वर्ष 2020 में 6 ट्रिलियन डॉलर हो गया। SCO सदस्यों के साथ भारत का कुल व्यापार केवल 141 बिलियन डॉलर है और इस वर्ष SCO देशों में से भारत का अधिकांश व्यापार चीन के साथ है, जो कि लगभग 100 बिलियन डॉलर है। मध्य एशिया के साथ व्यापार 2 बिलियन डॉलर से भी कम है। इस स्थिति में भारत के लिए चुनौती ये है कि सीधी पहुंच नहीं होने की वजह से भारत और मध्य एशियाई देशों के बीच बड़े पैमाने पर व्यापार का अभाव है। कनेक्टिविटी की कमी की वजह से हाइड्रोकार्बन से समृद्ध क्षेत्र और भारत के बीच ऊर्जा संबंधों के विकास में बाधा आई है। व्यापार भागीदारों के रूप में चीन और रूस की नजदीकियां बढ़ रही हैं। ये दोनों देश द्विपक्षीय व्यापार को वर्ष 2024 तक 250 अरब डॉलर तक बढ़ाना चाहते हैं। SCO बेल्ट एंड रोड पहल का समर्थन करता है। और आइए अब आपको बताते हैं शंघाई सहयोग संगठन के बारे में। इसकी स्थापना वर्ष 2001 में शंघाई में हुई थी। ये एक अंतर सरकारी राजनीतिक, आर्थिक और सैन्य संगठन है। इसका मुख्यालय बीजिंग में है। ये वर्ष उन्नीस के शंघाई फाइव, जिसमें कि चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान थे, इस समूह से उत्पन्न एक आठ सदस्यीय बहुपक्षीय संगठन है। बाद में उज्बेकिस्तान, भारत और पाकिस्तान भी SCO के सदस्य बन गए। वर्ष 2021 में दुशांबे में आयोजित SCO शिखर सम्मेलन में ईरान के शामिल होने पर सहमति बनी थी। बेलारूस ने भी इसकी सदस्यता प्राप्त करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। SCO के शासनाध्यक्षों की बैठक प्रतिवर्ष आयोजित की जाती है। इसमें संगठन के व्यापार और आर्थिक एजेंडे पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। ये SCO के वार्षिक बजट को भी मंजूरी देती है। भारत ने SCO के अध्यक्ष का पदभार संभाला है। भारत वर्ष 2023 में SCO देशों के नेताओं की बैठक की मेजबानी करेगा। अगली खबर पेपर टू के टॉपिक निर्वाचन प्रणाली से संबंधित है। केंद्र सरकार ने उच्चतम न्यायालय को ये सूचित किया है कि वो अनिवासी भारतीयों को रिमोट वोटिंग सुविधा देने पर विचार कर रही है। रिमोट वोटिंग के तहत मतदाताओं को उनके पंजीकृत निर्वाचन क्षेत्र के निर्धारित मतदान केंद्रों की बजाय अन्य स्थानों से मतदान करने की अनुमति होती है। ये स्थान देश के भीतर या विदेशों में भी हो सकते हैं। NRIs को वर्ष 2011 में मतदान का अधिकार दिया गया है। ये अधिकार लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 में संशोधन के द्वारा प्रदान किया गया है। हालांकि अधिनियम की धारा 20 ए के अनुसार विदेशों में रह रहे भारतीय मतदाताओं को अपना वोट डालने के लिए अपने निर्वाचन क्षेत्रों में शारीरिक रूप से उपस्थित होना अनिवार्य है। दरअसल रिमोट वोटिंग उन लाखों मतदाताओं के लिए महत्वपूर्ण है जो कि भौगोलिक बाधाओं की वजह से अपने मताधिकार का उपयोग नहीं कर पाते हैं। रिमोट वोटिंग का उद्देश्य इन समस्याओं को दूर करना है। रिमोट वोटिंग से मतदाता केवल एक पंजीकृत मतदान केंद्र से ही नहीं बल्कि कई अन्य जगहों से भी वोट डाल सकता है और ये संविधान के अनुच्छेद 326 की भावना के भी अनुरूप है। आपको बता दें कि ये अनुच्छेद वयस्क मताधिकार के आधार पर मतदान का अधिकार प्रदान करता है। इसके अलावा रिमोट वोटिंग प्रतिनिधि लोकतंत्र को भी मजबूत करती है। हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि रिमोट वोटिंग से जुड़ी कई चिंताएं भी हैं, क्योंकि इससे मतपत्र की गोपनीयता का उल्लंघन होता है, क्योंकि इसे हैक किया जा सकता है और इससे चुनाव परिणाम प्रभावित हो सकते हैं। ये मतदान प्रतिशत की गुणवत्ता और बेहतर प्रतिनिधित्व को बाधित करती है। मतदान की और भी कई प्रणालियां हैं, जैसे कि प्रॉक्सी वोटिंग। इसे वर्ष 2003 में शुरू किया गया था। इसके तहत एक पंजीकृत मतदाता अपना मताधिकार अपने किसी प्रतिनिधि को सौंप सकता है। केवल वर्गीकृत सेवा मतदाता को ही इसकी अनुमति है। इनमें सशस्त्र बल, सीमा सुरक्षा बल, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, जनरल इंजीनियरिंग रिजर्व फोर्स और सीमा सड़क संगठन के सदस्य शामिल हैं। इसके अलावा दूसरी प्रणाली इलेक्ट्रॉनिक रूप से भेजे गए पोस्टल बैलेट सिस्टम भी हैं। इसमें मतदान पत्र को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से सेवा मतदाताओं को प्रेषित किया जाता है। इनमें सशस्त्र बलों के सदस्य, पुलिस, भारत के बाहर नियुक्त सरकारी कर्मचारी और उनकी पति या पत्नी, निवारक निरोध के तहत रखे गए लोग, विशेष मतदाता जैसे कि भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति आदि शामिल हैं।
और अगली खबर जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो काफी दिलचस्प है। अक्सर आपने सूर्य के मुस्कुराने का दृश्य एनिमेशन फिल्मों में देखा होगा, लेकिन नासा ने इसे हकीकत में दिखाया है। दरअसल नासा ने कोरोनल होल्स नामक परिघटना के दौरान मुस्कुराते हुए सूर्य की तस्वीर खींची है। नासा की सोलर डायनेमिक्स ऑब्जर्वेटरी ने पराबैंगनी प्रकाश में कोरोनल होल्स या फिर कोरोनल छिद्र की परिघटना का अवलोकन किया है। ये छिद्र आमतौर पर हमारी आंखों के लिए अदृश्य होते हैं। दरअसल कोरोनल छिद्र सूर्य की सतह पर ऐसे क्षेत्र होते हैं जहां से तेज सौर पवनें अंतरिक्ष में प्रवेश करती हैं। क्योंकि इनमें सौर पदार्थ कम होता है, इसलिए उनका तापमान कम होता है और इस वजह से वे अपने चारों ओर के परिवेश की तुलना में ज्यादा गहरे रंग की दिखाई देते हैं। कोरोनल होल्स कोई अनोखी घटना नहीं है। ये 11 वर्षों के लगभग पूरे सौर चक्र के दौरान दिखाई देती हैं। ये कोरोनल होल्स पृथ्वी पर सौर तूफान का कारण बन सकते हैं, क्योंकि वे सौर पवनों की एक जटिल धारा उत्सर्जित करते हैं। ये तेज सौर पवन धाराएं पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के साथ संपर्क में आती हैं और भूचुंबकीय तूफान उत्पन्न करती हैं। भूचुंबकीय तूफान पृथ्वी के मैग्नेटोस्फीयर में एक विक्षोभ है। मैग्नेटोस्फीयर पृथ्वी के चारों ओर का क्षेत्र है। ये पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र द्वारा नियंत्रित होता है। पृथ्वी का मैग्नेटोस्फीयर पृथ्वी को सूर्य द्वारा उत्सर्जित अधिकांश कणों से बचाता है, लेकिन इन भूचुंबकीय तूफानों का काफी प्रभाव पड़ता है। इन भूचुंबकीय तूफानों से उच्च आवृत्ति वाले रेडियो प्रसारण और ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम उपकरण बाधित होते हैं। ये उपग्रह की इलेक्ट्रॉनिक संरचना को नुकसान पहुंचाते हैं और अंतरिक्ष यात्रियों को अधिक विकिरण के प्रभाव में लाते हैं। चुंबकीय गतिविधि में परिवर्तन की वजह से वोल्टेज बढ़ने से पृथ्वी पर विद्युत की आपूर्ति प्रभावित हो सकती है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने सिटीज़ अलाइव डिजाइनिंग सिटीज़ दैट वर्क फॉर वीमेन रिपोर्ट जारी की। ये रिपोर्ट शहरी योजना निर्माण और विकास के सभी पहलुओं से जुड़ी निर्णय प्रक्रियाओं में महिलाओं को प्रत्यक्ष रूप से शामिल करने की आवश्यकता पर बल देती है। इस रिपोर्ट में महिलाओं के समक्ष प्रमुख चुनौतियों के बारे में बताया गया है। इसमें कहा गया है कि असुरक्षित सड़कें और सार्वजनिक स्थल, सुरक्षा चिंताओं की वजह से महिलाओं की सीमित आवाजाही और महिलाओं को जलवायु विपदाओं का अपेक्षाकृत अधिक खतरा है। सर्वेक्षण में शामिल 32% महिलाओं ने रात्रि में सार्वजनिक स्थलों पर स्वयं को असुरक्षित महसूस करने की बात कही। न्याय और समानता की बात पर इस रिपोर्ट में कहा गया कि शहरी शासन में सीमित लैंगिक समानता है। यही नहीं, निर्णय लेने और नेतृत्व में भी उनकी सीमित हिस्सेदारी है। विश्व स्तर पर व्यवसायों में निर्णय लेने वाले उच्च पदों पर केवल 29% महिलाएं हैं। वहीं स्वास्थ्य और कल्याण की बात करें तो अपर्याप्त सार्वजनिक स्थल, अपर्याप्त स्वास्थ्य देखभाल, इसके अलावा जल और स्वच्छता की कमी है। इस पर जब सर्वेक्षण किया गया तो इसमें शामिल 76% महिलाओं ने ये माना कि सुरक्षित मार्गों की कमी उनके स्वास्थ्य और कल्याण के समक्ष बड़ी बाधा है। बेहतरी और इच्छा पूर्ति पर जब बात की गई तो शिक्षा और रोजगार में पूर्वाग्रह एवं बाधाएं महिलाओं के लिए सबसे बड़ी बाधा है। इसके अलावा महिलाओं को पर्याप्त छुट्टियां नहीं मिलती हैं और अपनेपन की भावना की कमी रहती है। और ये बात 17% वैश्विक आबादी को स्वीकार्य नहीं है कि उनके परिवार की कोई महिला सदस्य नौकरी करे। महिलाओं की इस स्थिति में सुधार के लिए कई रणनीतियां सुझाई गई हैं। इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि सड़कों को सुरक्षित करके महिलाओं की आवाजाही को आसान बनाने की जरूरत है। इसके अलावा शहरी जलवायु रणनीतियों में लैंगिक दृष्टिकोण को शामिल किए जाने की भी आवश्यकता है। साथ ही लैंगिक आधार पर डेटा का संग्रह किया जाना चाहिए। इसके अलावा महिलाओं के संपत्ति के अधिकार की भी रक्षा की जानी चाहिए। शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य देखभाल तथा पोषण सुविधाओं तक पहुंच बढ़ानी चाहिए। इसके अलावा अवकाश व्यतीत करने की जगहें और सांस्कृतिक स्थलों तक पहुंच सुगम और समावेशी होनी चाहिए। अगली खबर बैंकिंग क्षेत्र से संबंधित है। भारतीय रिज़र्व बैंक ने wholesale segment में डिजिटल रुपए की पायलट परियोजना शुरू की है। RBI ने द्वितीयक बाजार में होने वाले सरकारी प्रतिभूतियों के लेन देन के निपटान के लिए डिजिटल रुपए की शुरुआत की है। RBI का ये कदम मौद्रिक और भुगतान प्रणाली को और ज्यादा कुशल बनाएगा। ये निपटान गारंटी अवसंरचना की जरूरत का पूर्वानुमान लगाकर लेन देन की लागत को कम करेगा। इसके अलावा रिटेल सेगमेंट में भी डिजिटल रुपए की शुरुआत चयनित स्थलों पर जल्द ही की जाएगी। इससे पहले वर्ष 2022 के केंद्रीय बजट में डिजिटल रुपया लॉन्च करने की घोषणा की गई थी। डिजिटल रुपया या central bank digital currency CBDC RBI द्वारा जारी डिजिटल रूप में कानूनी मुद्रा होगी। इसे ई रुपया या डिजिटल रुपया के रूप में दर्शाया जाएगा। ये एक संप्रभु मुद्रा के समान होगी। ये फिएट मुद्रा जैसे कि भारतीय रुपया या फिर अमेरिकी डॉलर के समान है। इसका फिएट मुद्रा के साथ विनिमय किया जा सकता है और ये परिवर्तनीय भी है। सीबीडीसी को दो प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है। एक है खुदरा ई रुपए, ये लगभग सभी के उपयोग के लिए उपलब्ध होगी, और दूसरा है थोक ई रुपए, ये केवल चुनिंदा वित्तीय संस्थानों के लिए उपलब्ध होगी। डिजिटल रुपए के लाभ ये होंगे कि ये बैंकों के बीच के बाजार को और अधिक कुशल बनाएगा, ये डिजिटलीकरण को बढ़ावा देगा और कम नकदी वाली अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को हासिल करने में मदद करेगा। इसके अलावा ये वित्तीय समावेशन को भी बढ़ावा देगा। ये भौतिक नकद प्रबंधन में शामिल परिचालन लागत में कमी लाएगा। साथ ही सीबीडीसी की ऑफलाइन सुविधा दूरदराज के स्थानों के लिए भी लाभदायक सिद्ध होगी। और अगली खबर वर्तमान के बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक डेटा से जुड़ी हुई है और इसी डेटा को इकट्ठा करने के लिए उत्तर प्रदेश में देश के सबसे बड़े डेटा सेंटर का उद्घाटन किया गया है। उत्तर भारत का पहला hyper scale data centre Yotta D one Greater Noida में स्थापित किया गया है। इस सेंटर के निर्माण में 5000 करोड़ रुपए की लागत आई है। ये डेटा सेंटर देश की वर्तमान डेटा स्टोरेज क्षमता में दो प्रतिशत की वृद्धि करेगा। भारत में विश्व के 650 मिलियन इंटरनेट उपयोगकर्ता होने के बावजूद भी डेटा स्टोरेज की क्षमता इतनी कम है कि ये उपयोगकर्ता कुल वैश्विक डेटा के 20 प्रतिशत का उपयोग करते हैं। और आइए बात करते हैं इस डेटा सेंटर यानी योट्टा डी वन की। ये केंद्रीकृत स्थान में समर्पित सुरक्षित जगह है। यहाँ कंप्यूटिंग और नेटवर्किंग उपकरण बड़ी मात्रा में डेटा एकत्रण, भंडारण, प्रसंस्करण, वितरण या पहुंच को अनुमति देने के उद्देश्य से स्थापित होते हैं। इसके लिए कई सेवाएं प्रदान करनी होती हैं, जैसे कि नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर। ये सर्वर आदि को अंतिम उपयोगकर्ता स्थलों से जोड़ता है।
दूसरा है स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर, जो कि डेटा स्टोर करता है। तीसरा है कंप्यूटिंग संसाधन, इसमें प्रसंस्करण, मेमोरी आदि प्रदान की जाती है जो एप्लीकेशन को चलाते हैं। अब सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न ये है कि डेटा सेंटर की जरूरत ही क्यों है। दरअसल डेटा स्थानीयकरण मानदंड भारत में एक मजबूत डेटा सेंटर अवसंरचना स्थापित करने की आवश्यकता को रेखांकित करते हैं। आपस में जुड़ी इस दुनिया में डिजिटल संप्रभुता की रक्षा करना आवश्यक है और इसीलिए डेटा सेंटर्स की स्थापना करना भारत के लिए जरूरी है। डेटा सेंटर्स को बढ़ावा देने के लिए कई कदम उठाए गए हैं, जैसे कि संस्थागत ऋण तक आसान पहुंच प्राप्त करने और विदेशी निवेश को आकर्षित करने के लिए डेटा सेंटर्स को अवसंरचना का दर्जा दिया गया है। इसके अलावा प्रारूप डेटा सेंटर नीति 2020 का उद्देश्य भारत को ग्लोबल डेटा सेंटर हब बनाना है। और आइए अब बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। विधायकों और सांसदों की तत्काल निर्भरता। हाल ही में उत्तर प्रदेश विधानसभा के एक सदस्य को दो वर्ष से ज्यादा समय के लिए सजा दिए जाने के बाद स्वतः निर्भरता का सामना करना पड़ा है। उच्चतम न्यायालय ने लिली थॉमस बनाम भारत संघवाद में एक फैसला सुनाया था। इस फैसले के मुताबिक कोई भी सांसद या विधायक जिसे किसी अपराध के लिए दोषी ठहराते हुए न्यूनतम दो वर्ष की सजा सुनाई गई है, वो तत्काल प्रभाव से संबंधित सदन का सदस्य नहीं रह जाएगा। इससे पहले लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम के तहत दोषी सांसदों या विधायकों को उच्च न्यायालयों में अपील दायर करने और दोष सिद्धि और सजा पर रोक लगाने के लिए तीन माह के समय की अनुमति थी। इसलिए सिद्ध दोष सदस्य सभी उपलब्ध न्यायिक विकल्पों का इस्तेमाल करने तक सदन का सदस्य बना रहता था। अगला है दूरसंचार और नेटवर्किंग उत्पादों के लिए उत्पादन से संबद्ध प्रोत्साहन योजना। संचार मंत्रालय ने इस योजना के तहत 42 कंपनियों को मंजूरी प्रदान की है। सरकार ने वित्त वर्ष 2022-23 के केंद्रीय बजट में दूरसंचार और नेटवर्किंग उत्पादों के लिए डिजाइन आधारित पीएलआई योजना की घोषणा की थी। इस कदम का उद्देश्य एक मजबूत घरेलू मूल्य श्रृंखला का निर्माण करना है। इस योजना के तहत भारत में डिजाइन और निर्मित उत्पादों के लिए मौजूदा प्रोत्साहनों के अलावा एक प्रतिशत का अतिरिक्त प्रोत्साहन भी प्रदान किया जाता है। ये योजना घरेलू और वैश्विक कंपनियों सहित सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों तथा गैर एमएसएमईज दोनों के लिए खुली है। इस योजना के तहत एमएसएमईज के लिए 10 करोड़ रुपए और गैर एमएसएमईज के लिए 100 करोड़ रुपए की निवेश सीमा की आवश्यकता है। इसमें भूमि और भवन लागत शामिल नहीं है। लैब ग्रोन डायमंड सेक्टर। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने एलजीडी क्षेत्र को समर्थन देने के लिए गुजरात राज्य की प्रशंसा की है। लैब ग्रोन डायमंड्स को माइक्रोवेव चैम्बर में रखे कार्बन सीड से विकसित किया जाता है और एक चमकदार प्लाज्मा बॉल में अत्यधिक गर्म किया जाता है। इस प्रक्रिया में ऐसे कणों का निर्माण होता है जो कुछ सप्ताह में हीरे में क्रिस्टलीकृत हो जाते हैं। लैब ग्रोन डायमंड्स के वैश्विक उत्पादन में भारत की हिस्सेदारी लगभग 15% है। लैब ग्रोन डायमंड्स दो तरह के होते हैं, एक तो होता है सीवीडी यानी रासायनिक वाष्प अपघटन और एचपीएचडी।
यानी उच्च दबाव उच्च तापमान वाले। भारत विशेष रूप से सीवीडी तकनीक में कुशल और अग्रणी है। ये हीरे के सबसे शुद्ध प्रकार के रूप में प्रमाणित है। भारतीय चिकित्सा एवं होम्योपैथी भेषज संहिता आयोग PCI M and H. PCI M and H विश्व स्वास्थ्य संगठन दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के सहयोग से एक प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन कर रहा है। इसका उद्देश्य पारंपरिक उत्पादों की गुणवत्ता बनाए रखना है। PCI M and H Ayush मंत्रालय के तहत एक अधीनस्थ कार्यालय के रूप में कार्य करता है। ये सोसाइटीज पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत पंजीकृत है। इसका उद्देश्य भारतीय चिकित्सा और होम्योपैथी प्रणालियों के सूत्रण के लिए भेषज संहिताओं का विकास करना है। साथ ही भारतीय चिकित्सा और होम्योपैथी प्रणालियों के लिए केंद्रीय औषधि परीक्षण सह अपीलीय प्रयोगशाला के रूप में भी कार्य करना है। आपको बता दें कि भारतीय भेषज संहिता आयोग स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संस्थान है। ये PCIM and H निकाय से अलग है। ये रोगों के उपचार के लिए आवश्यक दवाओं के मानकों को नियमित रूप से अपडेट करता है। और अगला टॉपिक है केसर। कश्मीर में केसर उत्सव का आयोजन किया जा रहा है। केसर एक बारहमासी जड़ी बूटी है। ये दुनिया का सबसे महँगा मसाला है। इसका उपयोग स्वाद और रंग के लिए तथा औषधीय और दवा उपयोग में किया जाता है। इसका उत्पादन कश्मीर की अच्छी जल निकासी वाली करेवा मिट्टी पर किया जाता है। इसे 1500-2000 मीटर की ऊंचाई पर उगाया जाता है। केसर उत्पादन में ईरान के बाद भारत के पास दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है। केसर के कुल वैश्विक उत्पादन में भारत की हिस्सेदारी सात प्रतिशत है। आपको बता दें कि कश्मीर घाटी की केसर विरासत तथा खेती को खाद्य और कृषि संगठन की वैश्विक कृषि विरासत प्रणाली के रूप में मान्यता प्राप्त है। केसर को वर्ष 2020 में भौगोलिक संकेतक दर्जा प्रदान किया गया था। अगला टॉपिक है ग्लोबल क्लाइमेट ऑब्जर्विंग सिस्टम। ये प्रणाली वायुमंडल, भूमि और महासागर के वैश्विक जलवायु पर्यवेक्षणों की स्थिति का नियमित रूप से आकलन करती है। साथ ही इनमें सुधार के लिए मार्गदर्शन भी प्रदान करती है। इसके सह प्रायोजकों में शामिल हैं विश्व मौसम विज्ञान संगठन, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यानी यूनेस्को का अंतर सरकारी समुद्र विज्ञान आयोग, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम और अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान परिषद। आक्रामक प्रजातियाँ, इन्वेसिव स्पीसीज। सेना स्पेक्टेबिलिस वृक्ष एक विदेशी प्रजाति है। ये तमिलनाडु के मुदुमलाई टाइगर रिजर्व के बफर जोन में तेजी से अपना विस्तार कर रही है। इस वृक्ष को दक्षिण और मध्य अमेरिका से एक सजावटी प्रजाति और जलाऊ लकड़ी के रूप में इस्तेमाल करने के लिए भारत लाया गया था। ये आक्रामक प्रजाति ऐसी प्रजाति होती है जो एक नए परिवेश में पारिस्थितिक या फिर आर्थिक नुकसान का कारण बनती है। आक्रामक प्रजातियों से जुड़े कई मुद्दे हैं। ये भारत के जैव विविधता से संपन्न क्षेत्रों पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है। भारत आक्रामक प्रजातियों के कारण होने वाले आर्थिक नुकसान के मामले में विश्व में दूसरे स्थान पर है। वन्यजीव संरक्षण संशोधन विधेयक 2021 में आक्रामक विदेशी प्रजातियों के लिए एक विनियामक ढांचा प्रस्तुत किया गया है।
एसिक्लोफेनाक भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान ने मवेशियों में एसिक्लोफेनाक के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने की मांग की है। एसिक्लोफेनाक एक पशु चिकित्सा दर्द निवारक दवा है। ये मांग इसलिए की गई है क्योंकि एक अध्ययन से ये पता चला है कि एसिक्लोफेनाक दवा का जलीय भैंसों और गायों में डाइक्लोफेनाक के रूप में चयापचय हो रहा है और ये अंततः देश में गिद्धों की आबादी के लिए खतरा है। आपको बता दें कि डाइक्लोफेनाक एक सूजन रोधी दवा है। इस पर वर्ष 2006 में प्रतिबंध लगा दिया गया था। ये दवा संपूर्ण एशिया में गिद्धों की आबादी में नाटकीय रूप से गिरावट का मुख्य कारण बनी थी। नया क्षुद्रग्रह 2022 AP7 खोजा गया। खगोलविदों ने 2022 AP7 नाम के नए संभावित रूप से खतरनाक क्षुद्रग्रह की खोज की है। ये पिछले आठ वर्षों में खोजा जाने वाला सबसे बड़ा खगोलीय पिंड है, जो कि पृथ्वी के लिए संभावित रूप से खतरनाक है। इसकी चौड़ाई डेढ़ किलोमीटर है। आपको बता दें कि एक किलोमीटर से अधिक आकार के किसी भी क्षुद्रग्रह को प्लेनेट किलर माना जाता है। भविष्य में ये क्षुद्रग्रह पृथ्वी की कक्षा को पार करते हुए आगे बढ़ेगा और यही कारण है कि इसे संभावित रूप से खतरनाक क्षुद्रग्रह के रूप में वर्णित किया गया है। दरअसल पीएचए यानी संभावित रूप से खतरनाक क्षुद्रग्रह को उन मापदंडों के आधार पर परिभाषित किया गया है जो किसी क्षुद्रग्रह के पृथ्वी के निकट आकर उसे खतरा पहुंचाने की उसकी क्षमता को मापते हैं। और आइए अब एक महत्वपूर्ण स्थल की बात करते हैं जो अभी हाल ही में काफी खबरों में रहा। बात करते हैं गुजरात के मोरबी की। हाल ही में गुजरात के मोरबी में मच्छू नदी पर बना पुल टूट गया था। मच्छू एक छोटी नदी है, ये मडला पहाड़ियों से निकलती है और कच्छ के रण में विलीन हो जाती है। इसकी लंबाई 130 किलोमीटर है। मोरबी लघु और मध्यम उद्यमों का एक प्रमुख केंद्र है। ये भारत का सिरेमिक कारखाना है। भारत के संपूर्ण सिरेमिक उत्पादन का लगभग 70% मोरबी में उत्पादित किया जाता है। यहाँ निर्मित टाइलें मध्य पूर्व, पूर्वी एशिया आदि को निर्यात की जाती हैं। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक के लिए vision IAS की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।